तेल में बस एक चीज मिला लो, पाँच से दस इंच बाल लंबे हो जाएंगे। देखकर आप खुद चौंक जाएंगे, वो भी इतनी तेजी से। इस तरीके के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, इसलिए आज आप जरूर जान लें। सबसे बड़ी बात यह है कि इसे बनाना कैसे है, इसे जानना बेहद ही जरूरी है। लगाने का तरीका तो हम आपको वीडियो में बताएंगे अभी। अगर आप सच में बालों को लंबा और घना करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है सरसों का तेल। जी हाँ दोस्तों, सरसों का तेल हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। प्राचीन समय से ही सरसों का तेल का उपयोग किया जाता आ रहा है और पहले की महिलाओं की hair growth बहुत ही अच्छी होती थी, बहुत ही ज़्यादा लंबे घने बाल होते थे क्योंकि वो अपने बालों पर सरसों का तेल लगाती थीं। जी हाँ, आजकल की व्यस्त लाइफ, समय पर और स्वस्थ खाने की कमी के अलावा प्रदूषण भी है, धूल मिट्टी की वजह से भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, सफ़ेद हो रहे हैं, रूखे तो हो ही जाते हैं और ऐसे में बाल बहुत ज़्यादा टूटने लगते हैं। जी हाँ, इन सभी समस्याओं की निजात इस नुस्खे से मिल जाएगी आपको। बनाना बहुत ही आसान है, आपको हम आसानी से बताएंगे बनाना कैसे है और लगाना कैसे है। जी हाँ, लगाना कैसे है इसे जानना बेहद ही ज़रूरी है क्योंकि इसके बारे में कम लोग जानते हैं और बनाने का तरीका तो आपको हम बहुत ही आसानी से बता देंगे। दोस्तों, हमने सरसों के तेल को यहाँ पर ले लिया है एक चम्मच है। जी हाँ, एक चम्मच सरसों का तेल काफ़ी होगा आपके बालों की ग्रोथ के लिए। लेकिन अगर आपके बालों की लंबाई ज़्यादा है तो आप यहाँ पर लेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। अपने बालों के हिसाब से दो चम्मच सरसों का तेल ले लें। अब इसे हम साइड कर देते हैं और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेते हैं एलोवेरा। जी हाँ दोस्तों, एलोवेरा जेल आपकी बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये आपके सिर के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और बाल बढ़ने में मदद करता है। अगर आपके स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहेगा तो बालों की ग्रोथ होना तो आम सी बात हो जाएगी। जी हाँ, बहुत से लोगों के स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन धीरे होती है, उन्हें इसके बारे में पता भी नहीं चलता है। लेकिन आप अगर इस तरीके का उपयोग करेंगे, इस नुस्खे का उपयोग करेंगे, एलोवेरा जेल का उपयोग करेंगे अपने बालों में, तो बहुत तेजी से स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगी और बालों की ग्रोथ होगी। क्योंकि इसमें होता है विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी भी मौजूद होता है, जो हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। दोस्तों, हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हमने यहाँ पर केवल एलोवेरा जेल को आपको एक चम्मच लेना है। जी हाँ, हमने पहले लिया था सरसों का तेल एक से दो चम्मच, उसमें आपको एलोवेरा जेल को एक चम्मच ही डालना है। बालों की लेंथ आपकी कितनी भी हो, आपको एलोवेरा जेल का एक चम्मच ही उपयोग करना है। केवल आप तेल को बढ़ा सकते हैं अगर बालों की ग्रोथ आपके ज़्यादा है, बालों की लंबाई ज़्यादा है तो। ऐसे में अब चम्मच से आपको अच्छे से इसे फेंट लेना है। दोस्तों, हेयर फॉल्स को कंट्रोल करेगा ये।
और बालों के जितनी भी ग्रोथ रुकी होती है उन्हें बढ़ाएगा। साथ ही साथ अगर आपके बाल पतले हैं तो पतले बालों को घना करेगा बहुत ही आसानी से, और बाल आपके अगर छोटे हैं तो उन बालों की लेंथ को बहुत ही आसानी से बढ़ाएगा, क्योंकि बहुत से लोगों के बाल छोटे होते हैं, बाल जल्दी नहीं बढ़ते हैं, तो ऐसे में ये नुस्खा बहुत ही कारगर होना है उनके लिए। आप अच्छे से चम्मच की मदद से खूब अच्छे से इसे मिला लें ताकि दोनों के जितने भी न्यूट्रिएंट्स गुण हैं सभी आपस में मिल सकें, एक दूसरे में मिल जाएं और आपके बालों के लिए एक नुस्खा तैयार हो सके। नेक्स्ट हमने लेना है कैस्टर ऑयल। जी हाँ, कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल। ये तेल आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा, मेडिकल शॉप पे आपको मिल सकता है या फिर आप ग्रोसरी के शॉप से भी इसे परचेज कर सकते हैं। बालों की लेंथ के लिए ये बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर आप इसका उपयोग बालों पर करते हैं तो आपके बालों की लंबाई बहुत ही जल्दी बढ़ने वाली है, लेकिन ये तेल बहुत ही चिपचिपा होता है। जी हाँ, इसलिए इसमें हम कुछ और चीज़ों को ऐड कर रहे हैं जिससे इसका चिपचिपापन थोड़ा सा कम हो जाए और आप आसानी से अपने बालों में लगा सकें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बालों की ग्रोथ को तेज़ी से लंबा करना है तो आप अरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल का उपयोग अपने हेयर पर ज़रूर करें। यह त्वचा के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। बहुत से लोग इसे जोड़ों पर यूज करते हैं, शरीर में दर्द होता है, पैर में दर्द होता है, तो ऐसे में भी बहुत से लोग कैस्टर ऑयल का यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम आज यूज करने वाले हैं इसे बालों के लिए। जी हाँ, इसके जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमारे बालों को शाइनी भी बनाते हैं और साथ ही साथ बालों के झड़ने की समस्या को तो आसानी से ठीक कर देते हैं। जी हाँ, आपको चम्मच से इसे अच्छे से फेंट के मिलाना है, खूब अच्छे से आप मिला लें ताकि तीनों चीज़ें जो भी हमने मिलाई हैं इसमें सरसों का तेल, एलोवेरा और लास्ट में अरंडी का तेल, इसे आप अच्छे से मिला लें। अपने बालों के लिए आप इस नुस्खे को तैयार कर सकते हैं। इसे बहुत ही आसान है और इसे आप चम्मच से मिला लेने के बाद अपने बालों में लगाना कैसे इसे भी जान लेते हैं। जी हाँ, इसे लगाना कैसे है इसे जानना बेहद ही ज़रूरी है। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है अभी तक तो Subscribe कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं। जी हाँ, और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। इसे लगाने के लिए सिंपली आप रात को सोने से पहले अपने बालों में अंगुलियों के पोर की मदद से स्कैल्प पर अच्छे से लगाना, पूरे स्कैल्प पर अच्छे से लगा लें और अगर तेल बच जाए तो आप बालों की लेंथ पर भी लगा सकते हैं। फिर मॉर्निंग में आप बालों को अच्छे से धुल लें। दोस्तों, सुबह में आपको इसे धुलना है, लेकिन सप्ताह में एक से दो बार ही इसका उपयोग करें आप। और बालों पर प्रतिदिन आपको शैम्पू भी नहीं करना है। आजकल मार्केट में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट आ गए हैं जो बालों की लेंथ को गारंटी के साथ लंबा और घना करने की दावा करते हैं, लेकिन वो सभी चीज़ें आपके बालों को नुकसान ही पहुंचाएंगी क्योंकि उनमें केमिकल्स होता है। इसलिए आप नेचुरल चीज़ों का प्रयोग करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने कुछ नेचुरल चीज़ें भी रखी हैं जिन्हें आप परचेज कर सकते हैं किफ़ायती रेट पे, बिल्कुल केमिकल फ्री।